नमस्कार दुनिया समचार में आपका स्वागत है पेश है आज की प्रमुक खबरें विहार के मुख्यमंतरी जीतर राम माजी पर जूता फेका बिहार के मुख्यमंतरी जीतर राम मांजी के जनता गरवार में आज उस समय अफरा तफरी मच गई जब एक यवग में मांजी पर गिस्ता फेक दिया यवग के इस कदम से वहां मौझूद सभी लोग भाचक रह गए हालकि अधिकारियों ने तुरंकी वग को वहां से बाहर निकाल दिया बताया जाता है कि छेपरा का रहने वाला यह वग मांजी के विवादस्पत बयानों से बेहत नाराज था योके में आतंकबादियों से मिला हाफिद मुहम्मद सही एक तरफ भारत और पाकिस्तान के बीच पूरवंदर के निकट नफ्स हुई आतंकबादी नोंका को लेकर वयान बाजी जारी है तो दूसरी ओर मुंबई हमलों का गुनागार और पाक समर्फित आतंकबादी संग्ठन लश्कर एतयवा का संग्षपक हाफिर मुहमद सहीद हाली में पाक अधिकत कश्मीर में देखा रहा सहीद ने बीते शनिवार पियोगे में उन इलापों का दोरा किया जहां आतंकियों की एक बड़ी फोज कात सेना के सहीओग से भारत में घुसपाट के लिए कयार बैठी है योग गुरू बाबा राम देव ने किये नामी पहलवान से दो-दो हां लोग गुरू बाबा राम देव ने पतंजली योग पीट के इस्ताबना दिवस पर अखाडे में उतर कर सब को चौपा दिया बाबा ने पहलवान मोहित से कुष्टी लड़ी और कई पहलवानी दाओ भी दिखाये उन्होंने कम से कम तीन बार अलग-अलग नाओ लगा कर पहलवान को आस्मान दिखाया आना कि इस कुष्टी को देखकर ऐसा नहीं लग रहा था कि मोहित पूरी गंभीरता से कुष्टी लड़ रहे दोनी के सन्यास का फैसला चौकाने वाला था विराट कोहली ने कहा भारत और अफ्रेलिया के बीट चौके टेस्ट से पहले भारती टीन के कप्तान विराट कोहली ने पूर्व कप्तान महेंदर सिंग दोनी के सन्यास के सैफले पर कहा कि महेंदर सिंध धोनी द्वारा सन्याफ लेने का फैसला सब कोच चौकाने वाला था कोहली ने कहा कि उस दिन हम सब मेलबोन टेस्ट के बाद कपड़े बदल रहे थे और सामान पैक कर रहे थे तभी धोनी ने हमसे अपने सन्यास की बात कही चुकि इससे पहले सन्यास की कोई बात नहीं हुई थी इसलिए मैं स्थभ रह गया यह हमारे लिए काफी भावुक पल था तीन सो करोड रुपे की हुई आमिर खान की फिल्म पीके आमिर खान की फिल्म पीके ने बाली बुद में कमाई के सही कीर्दिमानों को ध्वफ्त कर दिया है पीके ने मात्र 17 दिनों में तीन सो करोड का जादू या पड़ा पार कर लिया है इस फिल्म ने 305 गश्मलों 62 करोड रुपे सिर्थ भारत से एकत्रित किये है 300 करोड कलब में शामिल होने वाली यह पहली फिल्म है राजकुमार हीरानी द्वारा निर्देशिक यह फिल्म बाउफ आफिस पर अभी दी धूम मचाय हुए है और उम्मीद है कि यह 300 करोड तक जाई गी इससे पहले आमीर खान की ही फिल्म धूम तीम ने करीब 285 करोड रुपे की कमाई की थी यह थे अब तक के वुक्ष समाचार